शेर्ड डेलुजन और शेर्ड साइकोसिस यह क्या होता इसके बारे में जानकर देने के लिए मैं आज आपके सम्मुख हूँ आई आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक किड़कर में मनोविकार सेख्सरोग सम्मुखन तथा व्यसन मुक्ति तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैट्टिस करता हूँ एक एक ही घर के दो बच्चे मतलब एक लड़का एक लड़की और इसके मां तीनों को लेके जाना हमारे घर से इसलिए एक आदमी हमारे पास में आए कि वे तीनों हमारे घर में बीमार है और उनको आप हमारे घर से लेके जाओ वर अब ऐसा ले जा सकते नहीं है सच्ची उनको problem है क्या है वोई medical problem आ सकता है तो बहुत हमने already उनको treatment डिया है मैंने psychiatrist से वो treatment लेते नहीं है police में information दिये police एक दो बार घर पे आ चुकी है और police ने सब देखा हुआ है police ने बोला इनको इलाज करने की जरूरत है तो मंगर यह तीनों भी बाहर जाते नहीं है और तीनों को delusion जो है पक्के जो विचार है delusional thoughts जो है वो पक्के और वो shared मा को पहले चाले हो गया और मा को यह चाले हो गया कि मा जो उनकी थी मतलब मा एक लड़का एक लड़की तो मा को यह था कि लोग अपने बारे में बात कर रहे हैं लोग अपना पिचा कर रहे हैं लोग अपने को मा डालेंगे कोई मेरे खाने में जहर मिला रहा है ऐसा उसको पक्का परनाइड स्क्योजोफ्रेनिया था कभी-कभी वो बेबान हो जाती थी कभी गुस्ते से मार्पिट भी करती थी और बोलते थी कि नहीं लोग जो है आजू-बाजू वाले वो मेरे उपर नजर रख रहे मेरे बारे में टीवी में बात्चीत चलो मेरे बारे में न्यूज अ वो लड़का भी देरे-देरे रोज सुन्दे रोज सुन्दे और लड़की थी वो रोज सुन्दे सुन्दे उनका भी विश्वास बैठना चालोगा कि सच्चे ऐसा है अब इसमें जनेटिक भी काफी रोले मगर जब वो बातार में रहते हैं और मा के इतने influence में जब है वह दोमिनेंट करने वाली थी तो फिर वह उसका असर है बच्चों के उपर हो गया बच्चे भी माँ जैसे हो और तीनों का एक ही है कि लोग अपने खिलाफ है लोग मारेंगे वह अपने पिता जी के बच्चे अपने पिछल अपने घर बदलेंगे यहां अच्छे लोग नही पुलिस में जाके बोलते थी कि भाई हमको लोग पीछा कर रहे नाम बोलते नहीं थे कि इसका पुलिस के एक्शन लेंगे जब है नहीं कुछ तो तो शेर डिलुजन में और शेर साइकोसी जो था उसके लिए फिर हमने तीनों को भी उनके जो डिलेटिव थे उनको और बु कि अफिता ना पड़ता है इंजयक्टेबल हेलो प्रिडॉड इंजेक्टेबल रॉराइजिपाम है इंजयक्टेबल बाकि जो भी सेडेटिव जाने अंटिस्यकोटिक से उलाएंज ही पिन इंजेक्टेवल उससे भी कुछ फाइदा ने हो रहा हमको शौक टीटमेंट देन तो उसके इंफ्लेंस में बाकी भी लोग कुछ ना कुछ उंगियों पर असर न चालो जाता है। उनके ज्यादा ही रेधी ट्रीटमेंट नहीं किया तो बाकी लोग उनको भी बीमारी शुरू होती है। अभी लोग क्या बोलते हैं इसका जो है वो हरिडिटी है। कितना रोग हमको मालूम नहीं। अभी पुरा पक्का पुरू नहीं हो है। अगर इतना पक्का है कि रोज वो सुनके रोज वो सुनके बाकी भी घर के लोग उनके प्रभाव में आते रोगें उनको ऐसे लगना चलो जाता है। वह होते इरिटेबल, घर के लोग, मतला बहुत गुस्टे वाले बन जाते है, चिड़ी चिड़े हो जाते है, या वह भी शक्किले बन जाते है, तो जितना जल्दी हम कोई भी वेक्ति है हमारे घर में ऐसा कुछ हो गया, उसको जितना जल्दी हम अच्छा करेंगे उतना अच वह आदमी को बुरा है उसके खिलाब जाके वह पोलीस थाने में तक्रादेंगे इसके खिलाब पिता जीगे पिर पोलीस भी इसको बोल रही है कि आप ऐसे हो क्या है पिर पोलीस को बढ़ा कि ने अक्टिली यह तीन लोग बिमार है और यह आदमी जो अच्छा है तो उन्हों जब ट्रीटमेंट किया तो यह तीनों भी अच्छे होगे आपको विडियो जरू शेयर करना चीए ताकि लो जाता है एक तो चिर्चिरे बन जाते है शकिले बन जाते है बराबर वेवार नहीं करते है पिर हमको लगता है यह ऐसा क्यों करता है आदमी क्योंकि यह पेशन पना हुआ है पक्का वो रोज उनके ऊपर कुछ ना कुछ फेकते रहता है उनको कुछ ना कुछ अब्यूस करत किए उनको कुछ के उनकी ऊपर शक लेते रहता हए उसका बराबर भी को रहता है तो ये भी वैसे बन जाते फिर उनको ही चिर्चिरापन आ माच्छ